है मर फिरस्ट को कि इसिश्त में फेटिंग करने में जाना खरचा नहीं आजाया धो नमस्का दोस्तों मेरा नाम है द्रगे man कि अपने चानल द्रगे ट्रड़र्स में आपका बहुत बस्वागत है। दोस्तों अब नाए तो प्रीश चिन को सबस्क्राज़ रूप करें कि मैं टाइल्स और ग्रिनाइट्स लेटल में पुछन करें आप लोगों पहुचाने की पूरी पूरी कोसस करता हूँ दोस्तों इस जो आपको इस्टर्स में जो ग्रिनाइट देख रहा है वो क्या है यह बलेक और भाइट टाइल्स का इसमें इज़ किया गया है जो आपको बलेक लग का देख रहा है वो कौन सा है वो ग्रिनाइट है और जो आपको इस्टर्स में यानि की राजर के रूप में बढ़ जाता है। आपको ऊपर से देखने पर यह इस तरीके से नजर आ रहा हुआ। लेकिन अगर आपको ऊपर से देखने में किस तरीके का लग रहा है। इसमें बहुत ही सांदार क्या है। ग्रिनाइट को सभी तरीके से यूज किया गया है इसमें आपको साइट में क्या पट्टी दिख रही होगी इसमें क्या है ब्लैक और भाइट पट्टी है यह क्या है जो ब्लैक दिख रही है वो आपको यह ब्लैक और भाइट दोनों को क्या है टाइल्स को कटिंग करके इसमे में क्या है इससे इसका तोड़ा सर डिजाइन और अट्रेक्टिव लगने लगता है इस में 16 एस्ट को बनाने में लगबग 26 रुपए खरचा गया था तो यह यह तीन मंजला है लेकन एक में जो खर्चा आया है वह 26 रुपय का खरचा आया है थैंक्यू